सभी विद्यार्थियों को प्यार भरा नमस्कार। मैं धीरज सिंह आपका asta education के यूट्यूब चैनल पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। अभी चार अक्टूबर को यूपीएससी सीसेट का पेपर हुआ था और उसमें कुछ रीजनिंग के भी क्वेश्चन आते हैं, उसमें कुछ अरिथमेटिक के क्वेश्चन भी आते हैं और कुछ एडवांस मैथ के भी क्वेश्चन आते हैं। तो उन सभी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर इस चैनल पर सॉल्व करेंगे कि ऐसे क्वेश्चन का अप्रोच क्या होना चाहिए कि अगर आपको आने वाले समय में, जैसे जून में फिर से एग्जाम होगा, तो अगर ऐसे क्वेश्चन आए वहां पर तो तुम्हारा प्रोसेस क्या होना चाहिए। और एक बात और, पंद्रह अक्टूबर से हम लोग का कोचिंग खुलने वाला है। जिन बच्चों को NDA, navy, airforce में सिलेक्शन लेना है उनके लिए asta education से बेहतर ऑप्शन इस समय कहीं पर नहीं मिलेगा। तो आप लोग पंद्रह अक्टूबर पंद्रह अक्टूबर को आके यहां पर एनरोल करा सकते हैं और सारी चीजें फोन पर आप इंक्वायरी भी ले सकते हैं। तो मैं ज्यादा समय ना लेते हुए क्वेश्चन को शुरू करता हूं कि यूपीएससी के सेकंड पेपर में कैसे क्वेश्चन तुमसे कैसे क्वेश्चन तुमसे पूछा हुआ था। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन या फिर पेपर का पहला क्वेश्चन जो था अरिथमेटिक का, मैं पहले लेकर चल रहा हूं अरिथमेटिक का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मेरी तरफ से। वैसे पेपर का कोई भी क्वेश्चन नंबर हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये दिया, माना कि माना कि P comma Q comma R और S इस प्रकार की इस प्रकार की प्राकृतिक संख्याएं हैं, इस प्रकार की प्राकृतिक संख्याएं हैं, प्राकृतिक संख्याएं हैं कि P minus दो हजार सोलह बराबर में Q plus में दो हजार सत्रह R minus दो हजार अठारह बराबर में S plus दो हजार उन्नीस, S plus दो हजार उन्नीस है। तो निम्न में से भाई, तो निम्न में से कौन सी संख्या, निम्न में से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? और ऑप्शन तुम्हें दिया था P, पहला ऑप्शन P, दूसरा ऑप्शन Q, तीसरा ऑप्शन R and चौथा ऑप्शन है S। तो तुम्हें यह क्वेश्चन दिया हुआ था कि अगर P Q R S प्राकृतिक संख्याएं हैं तो इनमें से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है। तुमने छोटी क्लास में एक चीज सीखा होगा रेशियो में कि अगर कोई भी चीज बराबर होता है ना तो हम लोग कांस्टेंट के मान के चलते हैं। क्या मान के चलते हैं? कांस्टेंट के। तो मैं इसके बराबर कोई भी कांस्टेंट मान लेता हूं, लेकिन मैं यहां पर के नहीं मानूंगा, मैं यहां पर के नहीं मानूंगा क्योंकि फिर से थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा। तो मैंने के ना मान के अपनी तरफ से यह मान लिया कि कोई भी संख्या है दो हज़ार बीस, कि चारों संख्या का रिजल्ट जो है ना वो दो हज़ार बीस के बराबर है। तो तुम चिल्ला चिल्ला कर बोलोगे कि भाई ये जो P का मान होगा दो हज़ार बीस और प्लस में दो हज़ार सोलह, दो हज़ार बीस प्लस में दो हज़ार सोलह तो चार हज़ार छत्तीस बना। तुम चिल्ला चिल्ला के बोलोगे कि Q बराबर दो हज़ार बीस माइनस दो हज़ार सत्रह बराबर तीन बना। तुम बोलोगे कि सर R बराबर बनेगा दो हज़ार बीस प्लस दो हज़ार अठारह मतलब कि चार हज़ार अड़तीस। तुम S बराबर बोलोगे दो हज़ार बीस माइनस दो हज़ार उन्नीस तो S बराबर कितना बना एक। तुम खुद ही बताओ इन चारों इन चारों नंबर में से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? इन चारों नंबर में से कौन सी संख्या सबसे बड़ी है? तो सबसे बड़ी संख्या दिखा चार हज़ार अड़तीस यानी कि R। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था? R था। तो अगर कभी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए तो तुम बराबर में कोई भी कांस्टेंट मान लेना, चारों वेरिएबल का मान आसानी से मिलेगा, फिर तुम आराम से कंपेयर कर सकते हो। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। स्क्रीनशॉट सभी भाई ले लेंगे, स्क्रीनशॉट सभी भाई ले लेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ कि भाई क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या था। पेपर बहुत आसान थे, बस लॉजिकल था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था। वैसे मैं तुम्हें एक चीज बताता हूं क्या, कि जो पेपर में बैठा रहता है ना उसी को यही क्वेश्चन टफ लगेगा, क्योंकि वहां पे चीजें दिमाग में नहीं आती है। बाहर बैठकर बोलना आसान होता है कि पेपर बहुत आसान है, लेकिन एग्जाम सेंटर के अंदर जो बच्चा अवेलेबल होता है ना वही पेपर उसे सबसे टफ लगेगा। और बाहर आके कोई भी बोल देता है कि भाई पेपर इस बार का बहुत आसान था। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है?
नंबर सिस्टम का ही क्वेश्चन नंबर सेकंड भाई, बहुत आसान। क्वेश्चन नंबर सेकंड, मैं तुम्हें लॉजिक बताऊंगा, फर्जी की चीजें हवा में बिल्कुल भी नहीं उड़ाऊंगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, माना कि माना कि एक्स वाई जेड, माना कि एक्स वाई जेड तीन अंकों की संख्या है, माना कि एक्स वाई जेड तीन अंकों की संख्या है, तीन अंकों की संख्या है। फिर इसके आगे भाई क्या दिया, जहां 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 x plus y plus z, x plus y plus z, क्या खतरनाक क्वेश्चन था, तीन का गुणांक नहीं है, जहां x plus y plus z तीन का गुणांक नहीं है, तीन का गुणांक नहीं है, तीन का गुणांक नहीं है, यह ध्यान रखना है। तब भाई तब x y z plus y z x plus z x y विभाज्य नहीं है, विभाज्य नहीं है भाई, विभाज्य नहीं है पूछा हुआ है, है नहीं पूछा हुआ है, विभाज्य नहीं है। कुछ लोग पहली बार क्वेश्चन देखकर यह सोचते हैं कि जहां पे विभाज्य आया वो नहीं पर ध्यान नहीं देते हैं, तो भाई नहीं पर ध्यान देना है। पहला ऑप्शन था तीन से, क्या दिया भाई, तीन से। दूसरा ऑप्शन नौ से, तीसरा ऑप्शन तीसरा ऑप्शन सैंतीस से, तीसरा ऑप्शन सैंतीस से, चौथा option x plus y plus z से, x plus y plus z से। एक बार क्वेश्चन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक बार क्वेश्चन का आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो भाई बताओ इसमें से क्या हो सकता है, बताओ क्या हो सकता है। देखो कैसे करना था क्वेश्चन को, तुम्हें एक प्रोसेस पता होगा कि तीन अंकों की संख्या को तीन अंकों की संख्या को कैसे लिखा जाता है, तीन अंकों की संख्या को कैसे लिखा जाता है। तो देखना ध्यान से, क्या मैं एक्स वाई जेड को भाई ऐसे नहीं लिख सकता हूं कि सौ एक्स प्लस टेन वाई और प्लस में जेड बना, क्योंकि ये हंड्रेड प्लेस पर है, ये टेंथ प्लेस पर है और ये यूनिट प्लेस पर। तो हंड्रेड प्लेस पर जो भी संख्या होती है उसमें सौ से गुना करते हैं, और जो दहाई अंक वाली संख्या होती है उसमें दस से गुना करते हैं। तो मैंने x में सौ से गुना किया, y में दस से गुना किया और z में एक से गुना। क्या y z x को भाई मैं ऐसे नहीं बोल सकता कि हंड्रेड वाई प्लस में टेन जेड और प्लस में x बना। आगे इसी प्रकार से हंड्रेड जेड प्लस में टेन एक्स और प्लस में कितना बना y। अगर इन सभी संख्या को जोड़ोगे, अगर इन सभी संख्या को जोड़ोगे तो जोड़ने के बाद बनेगा एक सौ ग्यारह एक्स प्लस एक सौ ग्यारह वाई प्लस एक सौ ग्यारह जेड। तो तुम्हें साफ साफ यहां पे ये दिखा, तुम्हें साफ साफ यहां पर ये दिखा कि अगर मैं एक सौ ग्यारह कॉमन ले लूं ना तो अंदर तुम्हारे पास क्या बचेगा, x plus y plus z. मैंने यहां से कॉमन क्या लिया, एक सौ ग्यारह, तो अंदर क्या बचा, x plus y plus z. तो इसने ये पूछा कि किस संख्या से विभाज्य नहीं है, ये तो पहले ही कैंसिल, क्योंकि x plus y plus z मिला, मतलब कि x plus y plus z से विभाज्य है, x plus y plus z से विभाज्य है। तो डी ऑप्शन कैंसिल हो चुका, डी ऑप्शन तुम्हारा कैंसिल। तीन से भी कैंसिल हुआ, क्यों? क्योंकि यहां पे एक सौ ग्यारह मिला। भाई एक सौ ग्यारह को तुम तीन गुने सैंतीस बोल सकते हो, एक सौ ग्यारह को तीन गुने सैंतीस बोल सकते हो, तो तीन से भी विभाजित होगा, सैंतीस पे से सैंतीस से भी विभाजित होगा और x plus y plus z से भी विभाजित होगा। तो तीनों तीनों संख्या से विभाजित है, मतलब कि इससे भी विभाजित है, सैंतीस से विभाजित है, x plus y plus z से विभाजित है। तो कौन सा सही ऑप्शन है? B option. कौन सा सही ऑप्शन बना? B option. तो देखो कितना आसान क्वेश्चन था, कितना आसान क्वेश्चन था। तो भाई एग्जाम में लॉजिक बना के सोचना पड़ता है कि अगर सीसेट के पेपर मिले तो तुम्हारा अंदाज क्या होना चाहिए, और अगर अंदाज नहीं पता है तो मैं सिखाऊंगा कि क्वेश्चन का अंदाज क्या होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, भाई क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड इकाई अंक पे पूछा हुआ, सॉरी नंबर ऑफ जीरो पर पूछा हुआ है कि शून्य की संख्या ज्ञात करें, शून्य की संख्या ज्ञात करें। देखो क्या दिया क्वेश्चन, क्या दिया आज का क्वेश्चन नंबर थर्ड, गुणनफल, गुणनफल भाई गुणनफल एक गुने पांच गुने दस, एक गुने पांच गुने दस, बीस गुने पच्चीस गुने में तीस गुने में पैंतीस गुने में चालीस गुने में चालीस गुने में पैंतालीस गुने में पचास गुने में पचपन एंड गुने में साठ। तो भाई इस क्वेश्चन में यह पूछा ना कि इस गुणनफल में, इस गुणनफल में शून्य की संख्या क्या होगी। क्या पूछा कि दाईं ओर से, दाईं ओर से शून्य की संख्या क्या होगी, दाईं ओर से, दाईं ओर से शून्य की संख्या क्या होगी। और तुम्हें ऑप्शन दिया दस, दूसरा ऑप्शन बारह, तीसरा ऑप्शन तेरह और चौथा ऑप्शन दे रखा है चौदह। बस यहां पे कैलकुलेशन ज्यादा था। तुम इस क्वेश्चन को कई प्रोसेस से कर सकते हो, लेकिन मेरा जो अंदाज होता, अगर मैं पेपर देता तो मेरा अंदाज इस क्वेश्चन को करने का क्या होता। मुझे एक चीज पता है, क्या पता है कि अगर कभी भी शून्य की संख्या देखनी है तो शून्य की संख्या देखने के लिए ना हम लोग दो और पांच के जोड़े देखते हैं, दो और पांच के जोड़े देखते हैं कि दो और पांच के कितने पेयर बने। जितने दो और पांच के पेयर बनेंगे उतने ही शून्य की संख्या बनेगी, क्योंकि एक जीरो बनाने के लिए एक दो और एक पांच चाहिए, दो जीरो बनाने के लिए दो दो और दो पांच चाहिए। तो कहने का मतलब यह था कि अगर कभी भी शून्य की संख्या पूछे तो नंबर ऑफ पेयर देखना है कि दो और पांच के कितने बने। देखते हैं, मैं दो और पांच चेक करूंगा, इसमें केवल पांच है, दस में मिला दो गुने पांच, क्या मिला? दो गुने पांच। इसमें दो के पावर दो गुने पांच, इसमें पांच के पावर दो। तीस में सिर्फ दो और पांच पर फोकस रखना है। तीस में तुम्हें एक दो मिलेगा और एक पांच मिलेगा, तीन को नहीं लेना है, केवल दो और पांच। पैंतीस में केवल पांच मिलेगा भाई, पैंतीस में केवल पांच। चालीस में आठ गुने पांच बराबर चालीस, तो दो के पावर तीन गुने पांच। पैंतालीस में पैंतालीस में पांच मिलेगा और तीन नहीं लेना है। पचास में पांच के पावर दो और गुने में दो मिला। पचपन में एक पांच मिलेगा। साठ में बारह पंजे साठ, पांच चौका बीस, मतलब कि पांच भी मिलेगा और दो के पावर दो मिलेगा। तो मुझे नंबर ऑफ फाइव चेक करना था और मुझे नंबर ऑफ टू चेक करना था। अगर भाई मैं number of number of five check करूं और नंबर ऑफ टू चेक करूं तो जितने पेयर बनेंगे उतने ही शून्य की संख्या होगी। तो देखना, मैं दो की गिनती करता हूं, दो की, एक दो एक तीन, तीन एक चार, चार तीन सात, सात एक आठ, आठ दो दस। तो इस पूरे एक्सप्रेशन में दो की संख्या मिली दस। अगर मैं पांच की संख्या देखूं, एक दो चार पांच छह सात आठ, आठ के बाद और कहां पर है नौ दस, और यहां पे मिला बारह, और भी कहीं पर देख सकते हो, तो बारह पांच की संख्या बनी। पांच की संख्या कितनी बनी भाई? अच्छा एक यहां पर भी है, तो बारह प्लस एक बराबर तेरह बना। तो पांच की संख्या बनी तेरह और दो की संख्या बनी दस। तो यहां से तुम कितने पेयर बना सकते हो? जैसे अगर मैं तुम्हें एग्जाम्पल एक दूं कि अगर किसी भी गांव में दस आदमी और चालीस महिलाएं हैं तो तुम कितने जोड़े बना सकते हो? केवल दस जोड़े। केवल कितने जोड़े बना सकते हो? दस जोड़े। अगर किसी गांव में बीस महिलाएं पांच पुरुष हैं तो तुम केवल पांच लोगों की शादी करा सकते हो, मतलब कि पांच लोगों का जोड़ी बना सकते हो। वैसे ही अगर पांच की संख्या तेरह, दो की संख्या दस, तो मैं यहां से कितने जोड़े बना सकता हूं? दस जोड़े। तो दो और पांच के दस जोड़े बने, दो और पांच के दस जोड़े बने। तो इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर कितना है? दस है। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर कितना है? दस है। तो सोचो कितना आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फोर, भाई स्क्रीनशॉट लेते रहियो, स्क्रीनशॉट सभी भाई लेते रहेंगे। कोई भी तकलीफ होगा किसी भी क्वेश्चन में सभी लोग कमेंट करके पूछेंगे कि सर ये क्वेश्चन में दिक्कत हुआ, मैं फिर से रिपीट कर दूंगा आने वाले वीडियो में।
अगर किसी क्वेश्चन में किसी को भाई कोई तकलीफ होगा वो कमेंट कर देगा, भाई कमेंट तो कर दिया करो कि वीडियो कैसा लगा। अगर इंप्रूव करना है तो और चीजें इंप्रूव की जाएंगी, बेटर कंटेंट चाहिए तो बेटर कंटेंट भी दिया जाएगा। रिएक्ट किया करो, रिएक्ट, ये नहीं कि देख के बस हट जाए, रिएक्ट करना सीखो, हर बातों पर हर चीजों पर रिएक्ट करना सीखो, अपनी राय देना सीखो कि तुम्हारी राय क्या है, अपनी बात रखना तुम्हें सीखना है। क्वेश्चन नंबर चार, भाई क्वेश्चन नंबर चार क्या था यार? क्वेश्चन नंबर चार मेरे हाथ में तो पेपर है। क्वेश्चन नंबर चार, हाँ क्वेश्चन नंबर चार बहुत लॉजिकल क्वेश्चन है भाई, पूरे पेपर का सबसे लॉजिकल क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चार पूरे पेपर का लॉजिकल क्वेश्चन था। मैं इसलिए लॉजिकल बोल रहा हूं क्योंकि एग्जाम में बैठ के कोई नहीं सोच सकता, बाहर भले कोई भी सोच ले, लेकिन एग्जाम में बैठ बैठ के सोचना आसान नहीं है। हो सकता है कि मैं भी ना सोच पाऊं क्योंकि बाहर चीजें बहुत आसान होती हैं। क्वेश्चन नंबर चार, पांच अंकों की, क्या बोला भाई, पांच अंकों की, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था। पांच अंकों की कितनी अभाज्य संख्याएं, पांच अंकों की कितनी अभाज्य संख्याएं, कितनी अभाज्य संख्याएं, पांच अंकों की कितनी अभाज्य संख्याएं अंकों अंकों एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार और पांच के द्वारा, भाई क्वेश्चन देख लियो, और पांच के द्वारा, पांच के द्वारा, बहुत बेहतरीन सॉल्यूशन है यार इसका, पांच के द्वारा बिना अंकों के, बिना अंकों के, बिना अंकों के पुनरावृत्ति, मैं इंग्लिश में रिपीट कर दूंगा, बिना अंकों के पुनरावृत्ति, बिना अंकों के पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति किए हुए, किए हुए, किए हुए बनाई जा सकती हैं, किए हुए बनाई जा सकती हैं, किए हुए बनाई जा सकती हैं। That means how many five digit prime number, that means how many five digit number, सुनते रहियो, how many five digit number are form with the help of digit one two three four and five. If the repetition is not allowed, if the repetition is not allowed, zero, दूसरा ऑप्शन था एक, तीसरा ऑप्शन था नौ और चौथा ऑप्शन क्या था दस। अगर मैं एग्जाम देता तो मेरे दिमाग में पहले तो यही से मैं कंफ्यूज हो जाता कि भाई पांच अंकों की अभाज्य संख्याएं हैं, तो मैं देखकर क्वेश्चन छोड़ देता, क्योंकि अभाज्य संख्याएं में केस डिफरेंट हो जाती हैं। अगर तुमसे ये क्वेश्चन पूछता कि पांच अंकों की कितनी संख्याएं अभाज्य ना देकर क्वेश्चन ये पूछता कि पांच अंकों की कितनी संख्याएं इन अंकों के द्वारा बनाई जा सकती हैं, तो मेरा जवाब होता पांच फैक्टोरियल, क्योंकि पहले स्थान पर पांच नंबर, दूसरे स्थान पर चार नंबर, तीसरे स्थान पर तीन नंबर, चौथे स्थान पर दो केस और लास्ट स्थान पर एक केस, ये सभी को पता है। लेकिन भाई यहां पे केस आ गया अभाज्य, कोई बात नहीं। देखो यहां पे भाई रिपीटेशन अलाउड नहीं है, रिपीटेशन अलाउड नहीं है। इसका मतलब कि अगर मैं तुम्हें एक एग्जांपल समझाऊं, एक एक तीन चार पांच, इस टाइप का नंबर इसमें नहीं होगा, इस टाइप का नंबर इसमें नहीं होगा, क्योंकि एक का रिपीटेशन हुआ। कोई ये सोचे कि पांच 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 पांच, भाई इस टाइप का नंबर इसमें नहीं होगा, क्योंकि पांच का रिपीटेशन हुआ, पांच का क्या हुआ, रिपीटेशन। तो मुझे ऐसे केस के नंबर नहीं चाहिए, तो मुझे कैसे केस वाले नंबर चाहिए कि अगर पहले पहले प्लेस पर एक आए, मान लो दूसरे प्लेस पर दो आए, तीसरे प्लेस पर तीन आए, चौथे प्लेस पर चार आए और पांचवें प्लेस पर क्या आए, पांच। इनका अरेंजमेंट कुछ भी हो सकता है, पांच यहां पे भी हो सकता है, एक यहां पे हो जाए, तो वो केस तो डिफरेंट है। लेकिन कहने का मतलब यह था कि अगर रिपीटेशन not allowed है तो ऐसे केस वाले नंबर नहीं आएंगे, तो कैसे केस वाले नंबर आएंगे, ऐसे केस वाले, ऐसे केस वाले। अगर तुम्हारे दिमाग में नजर होगा, नजर में चीजें होंगी, तो तुम आराम से देख सकते थे। यही से देखकर मैं बोलता कि भाई जो इसका डिजिटल सम बनाना, इसका जो डिजिटल सम बना पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह, पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह, अगर किसी भी संख्या का डिजिटल सम पंद्रह होता है तो वो संख्या तीन से हमेशा विभाजित होगी।
अगर किसी संख्या का डिजिटल सम तीन का मल्टीपल होता है तो वह संख्या हमेशा तीन से विभाजित होगी। तो जितने भी इस टाइप के नंबर मिलेंगे, जितने भी इस टाइप के नंबर मिलेंगे वो हमेशा तीन से विभाजित होगा, तो कोई भी अभाज्य संख्या नहीं मिलेगा। क्योंकि प्राइम नंबर का डेफिनेशन क्या होता है, या तो खुद से डिवाइड हो या तो एक से, लेकिन तीन से हमेशा जितने भी नंबर इसमें मिलेंगे सारे के सारे नंबर, सारे के सारे नंबर तीन से डिवाइड होंगे। तो तुम्हारा जवाब क्या होना चाहिए, जीरो। जीरो क्यों होना चाहिए? क्योंकि डिजिटल सम पंद्रह बना तो हमेशा तीन से डिवाइड होगा, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है, जीरो। बात समझ में आ गई? स्क्रीनशॉट ले लियो भाई, स्क्रीनशॉट सभी भाई ले लेंगे आराम से, स्क्रीनशॉट सभी भाई ले लेंगे। क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या बात है, चार क्वेश्चन हो गए भाई, हाँ बहुत सही। क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। यार क्वेश्चन नंबर फाइव तो बहुत आसान था, लेकिन एग्जाम में फिर से वही बात, एग्जाम में कुछ भी आसान नहीं होता है। अगर मैं तुम्हें एग्जाम्पल बताऊं ना, एक एग्जाम्पल मैं तुम्हें समझाई देता हूं कि एग्जाम में आदत क्या होती है। एक मैं तुम्हें केस समझाई देता हूं कि एग्जाम में आदत क्या होती है। एक केस देखना यार, थोड़ा सा थोड़ा सा देख लो केस में क्या समझाना चाह रहा हूं। अगर भाई तुम्हें एग्जाम में ना तेरह गुने बारह मिला, अब ऐसा नहीं कि एग्जाम में पूछा, मैं अपनी तरफ से समझा रहा हूं, तेरह गुने बारह मिला और ऑप्शन तुम्हें भाई ऐसे दे देना कि एक सौ छप्पन, एक सौ छियालीस, एक सौ छियासठ, एक सौ छिहत्तर और एक सौ छिहत्तर। किसी की हिम्मत नहीं है कि वो ऐसे क्वेश्चन का ऑप्शन लगा दे, वो डर डर के करेगा। वैसे तो एक सौ छप्पन ही होता है, लेकिन अगर ऐसे नंबर मिलते हैं ना तो तुम्हारा प्रोसेस ऐसे होता है, तेरह गुने बारह ऐसे करके करते हो। एग्जाम में ये हालत होती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि अगला क्वेश्चन क्या है भाई अपना। अगला question, question number five, question number five भाई तुम्हें ये दिया, वैसे तो उसमें कुछ दूसरा साइन था गुने का, लेकिन ऐसे दिया हुआ है x plus one x plus में पांच एक्स प्लस में एक्स एक्स, मैं x लिख लिया उस उस पोजीशन पर, एक्स वन बराबर में वन एक्स एक्स। तो x का मान बताना था। वैसे x की जगह ये वाला साइन दिया हुआ था, x की जगह ये, मैंने x मान लिया, तो x का मान बताना था। ऑप्शन तुम्हें दिया था दो, दूसरा ऑप्शन तीन, तीसरा ऑप्शन चार और चौथा ऑप्शन तुम्हें दिया पांच। चौथा ऑप्शन तुम्हें क्या दिया, पांच। ये x है, ये वन और x है, ये पांच x double x x one one double x. फिर से वही केस जो भी तीन डिजिट वाले केस में किया था, ये x है तो यूनिट प्लेस पर सिंपल रखना है, ये एक टेंथ प्लेस पर है, दसवें स्थान पर, तो मैं इसे लिखूंगा दस और प्लस में कितना x, क्योंकि x unit place पर है। पांच एक्स, पांच दसवें स्थान पर, तो पांच गुने दस बराबर पचास और प्लस में x, x और x, एक x tenth place पर तो दस एक्स और यहां पे बना प्लस x। अगले x में टेंथ प्लेस पर है तो दस एक्स प्लस वन बराबर में सौ बराबर में सौ प्लस में दस एक्स और प्लस में कितना था x। तो तुम्हें ये प्रोसेस इसमें पता होना चाहिए कि हंड्रेड प्लेस के नंबर को कैसे लिखा जाता है सौ से गुना करके, टेंथ प्लेस के नंबर को कैसे लिखा जाता है दस से गुना करके, यूनिट प्लेस के नंबर को कैसे लिखा जाता है एक से गुना करके। अगर मैं यहां पे जोड़ूं x, दो एक्स, तीन एक्स, तैतीस, तेरह एक्स, चौदह एक्स, चौबीस एक्स, तो चौबीस एक्स, चौबीस एक्स, मैंने सही तो लिखा है भाई, बिल्कुल सही लिखा है, चौबीस एक्स पचास दस साठ, साठ प्लस एक बराबर इकसठ, बराबर में ग्यारह एक्स और बराबर में बना सौ। अगर मैं इसको ऊपर थोड़ा सा लिखूं कि चौबीस माइनस ग्यारह बराबर तेरह एक्स, तेरह एक्स बराबर कितना बन जाएगा उनतालीस। अगर तेरह एक्स भाई उनतालीस बना तो x बराबर कितना बना तीन। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या था, तीन था। आने वाले और वीडियो में कई पार्ट में तुम्हें सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। लाइक और शेयर करना ना भूले। जय हिंद।